बाइब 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 हैं जैसे the teacher said to the student you can do it teacher ने बच्चों को कहा तुम इसको कर सकते हो तो इसमें set to को हम told में change करते हैं the teacher told the students कोमा को उठाने के लिए हमने that लगा दिया that अब क्या है you है वो second person है वो object के अनुसार change करेगा और object है इसमें student है तो हो जाएगा they they can है वो could में change करते है they can they could do it it का it आ गया कोमा को हठाने के लिए हमने that लगा दिया ये था ये हमारे affirmative sentence आज हम करने जा रहे हैं interrogative sentences interrogative sentences वो sentence होते हैं जिनके last के अंदर interrogation question mark दिया होता है ठीक है interrogative sentence वो sentence होते हैं जिनके last में interrogation दिया होता है question mark दिया होता है अब interrogative sentence का narration change करना होता है तो दो तरह की situation आती हैं दो तरह की sentence आएंगे या तो वो what, why, where, who, when, which, whom, whose, या how से शुरू होंगे ठीक है और या फिर वो is, am, are, was, were, has, have, had, will, shall, do, does, did, may, might, can, would से शुरू होंगे अब जब हमारे sentence डेबल्यू एच वर्ड से शुरू हो रहे हो question वर्ड से शुरू हो रहे हो what, when, where, who, when, which से शुरू हो रहे हो तो हमने if नहीं लगाना होता ठीक है और जब हमारे question है वो is, am, are से शुरू हो रहा हो ठीक है वर्ड से शुरू हो रहे है तो फिर हमने if का प्रियोग करना होता है तो इसे दुबारा सुन लो जब हमारा question what, when, where, who, when, which, whom या how से शुरू हो तो हम if लगाएंगे और जब हमारा question है तो हम if नहीं लगाएंगे और जब हमारा question is, am, are, was, were, has, have, had, will, shall, do, does, did से शुरू हो या may, might से शुरू हो तो हमने if का प्रियोग करना है अब देखो इसकी examples teacher said to me what are you doing teacher ने मुझे कहा तुम क्या कर रहे हो तो what से शुरू हो गया तो if का प्रियोग हम नहीं करेंगे ठीक है, if का प्रियोग है वो नहीं करेंगे the teacher अब set to को हम पहले told में change कर रहे हैं अब हम ask में change करेंगे क्योंकि पूछ रहा है यहां से पता लग क्या हमें ask लिखना है, second form लिखनी है the teacher asked me कॉमा को हटाने के लिए अब if यहां पर नहीं आएगा तो what का what लगा दो अब बस हमने ध्यान ये रखना है कि पहले was वर को, is MR को was वर में change करते हैं सीधा ही was वर नहीं लगा देना पहले हमने subject को change करना है subject इसमें you है, तो you me के नुसार हो जाएगा I, what I is MR को was वर में change करना है what I was doing, यानि कि यहाँ present continuous stance है इसको past continuous में हमने change कर दिया और interrogation को हटा करके full stop कर देना है, कोमा को हटाने के लिए हमने if का प्रयोग है वो नहीं किया है, ऐसे ही doctor said to the patient were you feeling uneasy, doctor ने patient को कहा कि क्या वो uneasy feel कर रहा है तो क्या हो जाएगा, doctor said to को हमने change कर दिया, asked के अंदर, ठीक है, ask the patient अब कोमा को हटाने के लिए अब हम यहाँ पर if का प्रयोग करेंगे क्योंकि यह helping वर्फ से शुरू हो रहा है, if ठीक है, अब यहाँ पर you second person है, पहले हमने was work को change नहीं कर देना, head been में, हम पहले you को change करेंगे, पहले interrogative sentences के अंदर पहले subject को लगाते होते हैं, अब second person, you है, वो second person है object के अमसार patient है patient की जगे हो गया, he what he, was work को हमने head been में change करना होता है, was work first form ing है, उसको present, यह past continuous होता है, इसको past perfect continuous में, ठीक है had been feeling uneasy हो जाएगा यहाँ पर ठीक है, को मा को हटाने के लिए हमने, ठीक है वो if लगा दिया है, और last में interrogation की जगे full stop आएगा, interrogation नहीं आएगा, अगर आपने interrogation लगा दिया तो वो wrong हो जाएगा, ऐसे ही, the beggar said to me beggar ने मुझे कहा why are you, why are the people so miser today कि लोग हैं वो इतने कंजूस क्यों हो गए है the beggar, set to को ask में change कर दिया, ask me, अब why का why आजाएगा if नहीं आएगा देखो, ठीक है यहाँ पर if नहीं आएगा if को हमने नहीं लगाना, if नहीं लगाना हमने why का why, अब subject को पहले हमने लगाना है, the people इसे मार को वोजवर में सीधा चेंज नहीं कर देना, पहले आएगा the people, इसे मार को वोजवर में change किया, were so miser, today beggar ने मुझे पूछा कि लोग इतने कंजूस क्यों हो गए हैं आगे, rani said to me where are you living, rani ने मुझे पूछा कि मैं कहां रह रहा हूँ ठीक है, अब देखो where से शुरू हो रहा है interrogation, ठीक है हमारा question, तो if का प्रयोग नहीं करेंगे हम, rani ask me, where का where लगा रहेंगे, पहले इसे मार को नहीं change करेंगे, पहले you second person ने उसको change करेंगे object के अनुसार change होगा तो you की जगे हो जाएगा I, where is MR को was बर में change करना होता है where I was living, ये present continuous tense है, past continuous में change करती है कोमा को हटा करके हमने full stop लगा दिया interrogation की जगे, full stop लगा दिया she said to me did you compose poem उसने मुझसे पुछा कि क्या तुम poem लिखते हो, तो क्या है अब ये कि देखो, did आ रहा है ठीक है, तो did आ रहा है, तो हमने यहाँ पर if का प्रयोग करना है she said to को हमने ask में change कर दिया me का me आ गया, अब if लगा दो या weather लगा दो, एक ही बात होती है if you second person है according to object, I हो जाएगा I, did plus first form है, इसको हमने क्या है कि had plus third form में change करना होता है यानि कि यह past indefinite tense है, past indefinite tense को past perfect tense में change करना होता है यानि कि had plus third form में change करना होता है did plus first form, had plus third form में change होती है if I had composed poem कि क्या मैंने poem में लिखी है क्या मैं poems लिखता हूँ तो last में full stop हो गया, तो यह आपके हैं interrogative sentences hope that आपको समझ में आ गया होगा thank you so much